Hi guys, तो आज हम आपको शेयर करने वाले हैं बहुत ही tasty एंड delicious halwa जो आप यहाँ पे देख रहे हो। ऐसे ही टेस्टी halwa आज हम बनाने वाले हैं। सो गाइस, इस हलवे को बनाने के लिए हम लोग को चाहिए Suji 1 kg, sugar 1 kg, milk half litre, water half litre, desi ghee 150 gram ग्राम, फिर Refine Oil 500 gram, Kaju 200 gram, Kismis 200 gram, Butter 100 gram, Dalchini, Long, Elaichi. ये जो है हम लोग को कुछ चाहिए जैसे कि एट टू नाइन पीसेस, और साथ ही हम लोग को दो से तीन तेज पत्ते चाहिए। सो गाइस, यहाँ पे आप देख रहे हो सारे Ingredients रेडी है। तो अभी हम लोग बनाना जो है स्टार्ट करेंगे। तो let's start. So guys, first of all हम लोग को एक बर्तन लेना पड़ेगा जिसमें हम बनाने वाले हैं। फिर एक सॉसपेन लिया है, फिर उसमें तेल दिया गया है, फिर उसमें हम लोग ने थोड़ी सी चीनी दी है। थोड़ी सी चीनी इसलिए दी गई है कि जो halwa है उसमें कलर आने के लिए थोड़ी सी चीनी तेल में दे के उसको थोड़ा हल्का हल्का फ्राई करना है। आप देख सकोगे थोड़ी ही देर में जो है इसको आप जैसे ही थोड़ा हिलाते रहोगे, भूनते रहोगे चीनी को तेल के साथ, तो चीनी से एक कलर निकल के आएगा और उस कलर से जो है halwa में वो कलर आ जाता है। तो उसीलिए आप लोग को एक्स्ट्रा से जो फूड कलर वगैरह होता है ऐड करने की ज़रूरत नहीं है हलवे में। आपको अगर हलवे में अच्छी एक कलर चाहिए तो आप ये ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हो। बस आपको तेल लेना है, उसके बाद थोड़ा सा चीनी देना है, दे के आपको हल्का हल्का उसको भूनते रहना है। आप देख सकते हो अभी हल्की हल्की जो है चीनी से कलर आ रही है। तो आप चीनी में जैसा थोड़ा बाद बादामी कलर करोगे तो वही कलर जो है हलवे में भी आएगी। तो इस तरीके से आपको बनाना है। जैसे ही चीनी में थोड़ा कलर आता है उसके बाद जो है हम धीरे धीरे दूसरे जो Ingredients है उसको हम लोग ऐड करते जाएंगे और आपको ऐसे हिलाते रहना है ताकि चीनी जले ना। फिर यहाँ पे हम लोग ने तेज़पत्ते जो है ऐड किए हैं और उसके बाद यहाँ पे Long, Dalchini, Elaichi जो है यहाँ पे ऐड कर रहे हैं। इसको भी हल्का हल्का ऐसे ही तेल में भूनना पड़ेगा। आपको कंटिन्यू इसको हिलाते रहना है।
जैसे ही थोड़ा Dalchini इलायची वगैरह तेल में फ्राई होने लगेंगे, उसके बाद थोड़ा भूनने के बाद उसमें हम जो है दूसरा सारे जो Ingredients है, जैसे कि हम लोग अभी ऐड करने वाले हैं सूजी। तो हम लोग ने 1 kg सूजी ली थी तो उसको ऐड करना है। सूजी ऐड करके भी आपको उसको कंटिन्यूसली जो है भूनते रहना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगी, सूजी जो है लग जाएगी नीचे। तो इससे अगर आप इसको हिलाते नहीं रहोगे, भूनते नहीं रहोगे तो सूजी जल सकती है। इसीलिए आपको कंटिन्यूसली जो है सूजी को आपको भूनते रहना है। फिर से थोड़ा सा चीनी दिया गया है। अभी अच्छा से आपको भूनते रहना है। halwa बनाने में यही जो मेहनत लगती है कि आपको उसको कंटिन्यूअसली जो है भूनते रहना पड़ता है कि halwa नीचे लग नहीं जाए। अगर लग जाएगी तो वो जल सकती है, उसीलिए आप फ्लेम थोड़ा मीडियम या कम करके इसको भून सकते हो। फिर यहाँ हम लोग ऐड कर रहे हैं Butter और ये देसी घी। आप टू टू थ्री टीस्पून आप जो देसी घी है उसको ऐड कर सकते हो। halwa बनाने में सूजी और चीनी जो है वो आपको सेम मात्रा में देना है, मतलब कम नहीं होना चाहिए। अगर सूजी 1 kg ले रहे हो तो चीनी भी 1 kg, अगर आप कम बना रहे हो जैसे कि हाफ kg बना रहे हो, हाफ kg सूजी ले रहे हो तो हाफ kg चीनी देना है आपको। चीनी और सूजी का जो जितना भी आप दे रहे हो तो वो पूरा समान होना चाहिए। उसके बाद आपको ऐसे भूनते रहना है। थोड़ा, थोड़ा सा हमने पानी ऐड किया है इसमें, और पानी जो हाफ litre हमने लिया था वो पानी ऐड किया। उसके बाद आपको फिर अच्छा से भूनना है। भूनने के बाद जो बची हुई चीनी थी वो ऐड कर देना है और उसके बाद फिर से उसको अच्छे से भूनना है। अच्छी तरीके से चीनी को जो सूजी के साथ आपको मिलाना पड़ेगा, सो अच्छे से भूनना है। और यहाँ हम लोग जो हाफ litre हम लोग ने दूध ली थी, सो उसको हम लोग यहाँ पे ऐड कर रहे हैं। दूध देना है। उसके बाद भी आपको पूरा अच्छे तरीके से सबको मिक्स करना है और अच्छे से भूनना पड़ेगा।
इस तरीके से गाइस जब आप बनाओगे ना तो हल जो halwa है बहुत ही टेस्टी होती है, डिलीशियस होती है। आप एक बार बना के देखना तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। और दूध देने से जो milk हम लोग अगर यहाँ पे ऐड करते हैं तो उसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा होता है। तो आप देख सकते हो इसकी कलर जो है कितनी अच्छी आ रही है। हमने कोई एक्स्ट्रा से कलर यूज़ नहीं की है, फिर भी इसमें अच्छा एक कलर आ रहा है। सो, जो हम लोग के पास हम लोग ने ड्राई फ्रूट्स ली थी वो भी ऐड कर दी हैं। तो उसके बाद आप देख सकते हो ये हम लोग का halwa हो गया है रेडी। गाइस यहाँ पे हमारी यमी यमी टेस्टी टेस्टी जो halwa है रेडी है। सो, इसे आप गरम गरम सर्व कर सकते हो। आप इसको पूरी के साथ भी खा सकते हो या ऐसे ही आप खा सकते हो। सो गाइस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। And thanks for watching.